हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Class IV EVS और ये है आपका chapter number 9 Changing the Families, video lesson number 2। तो इसको शुरू करने से पहले ये जो वीडियो लेसन आपका है, आप प्रीवियस जो वीडियो लेसन नंबर 1 है आप उसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। इन यूट्यूब आपका जो Education Connect चैनल है वहाँ पे जाके आप प्लेलिस्ट में ये चैप्टर का जो नेम है इस चैप्टर में आपको वीडियो लेसन नंबर 1 मिल जाएगा। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं इसे। तो यहाँ पे देखो न्यू प्लेस, यहाँ पे एक न्यू फैमिली हमारे पास है। वो फैमिली किसकी है? शेरिंग की फैमिली है। Tsering father receive a letter from his office. उसके फादर को, यानी कि जो शेरिंग उसके फादर को क्या मिलता है, एक लेटर मिलता है ऑफिस से। The letter said that he was being promoted and would have to move another city. तो उनके फादर को ही पता चलता है लेटर के थ्रू कि उनका promotion हो गया है और उनको जो न्यू पोस्ट मिली है वो किसी दूसरी सिटी में है और वहाँ पे जाना है उनको। ओके, तो ये फादर हैं, ये लेटर उनको मिला। अब लेटर क्या करेंगे, अपनी फैमिली जो मेंबर्स हैं उनको वो दिखाते हैं। When Tsering father show the letter his family, how do you think the different members would have felt. तो वो जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको कैसा महसूस होता है, वो क्या फील करते हैं, अब वो हमें देखना है। ओके, अगर आप, अगर मान लो आपके घर में किसी का promotion हो और पता चले कि दूसरे सिटी में जाना है तो कैसे फीलिंग आएंगी, आप उसी अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अपना आंसर अपने नोटबुक में लिख सकते हो। देखो यहाँ पे एक वर्ड है फेल्ट, तो ये होता है आपका फील जो हम करते हैं, महसूस करते हैं। तो फील को अगर हम पास्ट टेंस में अगर हम कन्वर्ट करें तो फेल्ट हो जाता है आपका। ओके, यहाँ पे देखो एक सिमिलर वर्ड हमें मिल रहा है देखने को, एक है लेटर और एक है आपका लेटर। तो यहाँ पे जो लेटर यूज़ होता है ये यूज़ होता है use later to refer to a time और सिचुएशन, यानी कि जब हम बोलते हैं कि हम बाद में मिलेंगे, सी you later, तो वो क्या है आपका, वो ये वाला लेटर यूज़ होता है। अगर हम किसी को लेटर लिख रहे हैं जब और रिटर्न टाइप्ड या प्रिंटेड जो फॉर्म में कम्युनिकेशन करते हैं, सेंट इन अ इन्वेलप, इन्वेलप में हम रख कर उसको पोस्ट के थ्रू या मैसेंजर के थ्रू भेजते हैं, तो वो आपका होता है लेटर। ओके, एक और वर्ड हमारे पास था promotion या प्रमोटेड। तो promotion क्या होता है, raise someone to a higher position और रैंक। अगर कोई लोअर पोजीशन पे है उसका promotion होकर हायर पोजीशन मिल जाता है उसको, तो वो क्या होता है, promotion कहलाता है उसका। ओके, अब नेक्स्ट आते हैं कि क्वेश्चंस पे कि when Tsering father जब लेटर को दिखाते हैं फैमिली को, how do you think the different members would have felt, तो लोग कैसा, जो डिफरेंट मेंबर्स है फैमिली के वो कैसा फील करते हैं। तो everyone was very happy, यानी कि सभी खुश, सभी हैप्पी होते हैं क्योंकि उनके फादर का क्या हो गया है, promotion हो गया है। तो promotion हो गया है तो जाहिर सी बात है सैलरी भी इंक्रीज हो जाएगी। ओके, हाँ, Tsering father got promotion at the same time, लेकिन उसी समय क्या होता है, all were little sad about also that he has to go To another city. थोड़ा उदास भी लोग हो जाते हैं क्योंकि अब वो जो शहर है उनको छोड़ना पड़ेगा और नए शहर में जाना पड़ेगा। उनके जो पड़ोसी हैं, जो शहर है पूरा, उन सबको क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा। तो इससे क्या होता है, लोग उदास भी हो जाते हैं कुछ समय के लिए। ओके, देखो ये अब पैकिंग शुरू हो गई शेयरिंग फैमिली की और ये ट्रेन में बैठकर वो दूसरे सिटी में जाने के लिए रेडी होते हैं। तो what will changes in Tshering family after his father transfer. तो पूछ रहा है कि क्या क्या चेंजेस शेयरिंग के फैमिली में आते हैं जब ट्रांसफ़र होता है उसके फैम उनके फादर का। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया है, who from Tshering family will live with his father at the new place, यानी कि कौन कौन से शेयरिंग के फादर के साथ न्यू प्लेस पे रहने जाएंगे। Which school will Tshering go to now, अब कौन कौन से स्कूल में उसका जो एडमिशन होगा शेयरिंग का वो बताना आपको है। Will he have new friend, क्या उसके नए दोस्त बनते हैं उसके नए स्कूल में कि नहीं बनते हैं। तो एक एक करके हम सबका आंसर करेंगे। तो फर्स्ट पे आते हैं, who from Tshering family will live with his father at new place. तो आप देखोगे शेयरिंग तो जाएगा ही उसके फादर के साथ। His sister and his mother will live with his father at the new place, यानी कि शेयरिंग है, उसकी सिस्टर है, मम्मी है, वो फादर के साथ न्यू प्लेस पे रहने जाएंगे। ओके, नेक्स्ट है कि which school will Tshering go to now. तो Tshering will go to now a new school, तो वो एक नए स्कूल में उसका एडमिशन होगा तो नए स्कूल में जाएगा। नेक्स्ट है will he have new friends, क्या उसके नए दोस्त बनेंगे। तो बिल्कुल, अगर आप नए स्कूल में जाओगे तो आपके नए दोस्त बनते हैं। जैसे आपका एडमिशन क्लास वन में होता है, हुआ है होगा, तो आपने देखा होगा कि आपके नए दोस्त बन गए हैं जो आपकी आपको अभी क्लास फोर्थ में भी आपको देखने को मिलते हैं। In new school Tshering will have new friends. Okay, next आते हैं कि has anybody in your family move to a new place because of work. तो क्या आपके फैमिली में या आपके पड़ोस में कोई ऐसा है जो मूव किया हो, नए प्लेस पे गया हो किसी काम के काम के करने की वजह से, या उसका promotion हो गया है या उसका ट्रांसफ़र हो गया है। अगर है तो आप बिल्कुल आंसर करना है yes, my uncle move to Delhi because of his work. तो जो भी गया है पर्सन, आप उसका यहाँ पे नेम मेंशन करना, मूव टू या रिलेशन मेंशन करना, और जो प्लेस है जहाँ पे वो मूव किए हैं वो मेंशन करना, और क्या रीजंस था मूव करने का वो बताना आप। ठीक है, next what do you feel about this change. तो आप कैसा फील किए अगर आपके घर से या आपके फैमिली से कोई बाहर गया है तो we should feel very happy. तो आप बहुत खुश होंगे। क्यों खुश होंगे कि एज we get opportunity, क्योंकि हमें एक अपॉर्चुनिटी मिलती है to visit a new place, नए प्लेस पे जाने में। तो बहुत लोगों को न्यू प्लेसेस पे विजिट करने में काफ़ी हैप्पी फील होता है। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं we feel sad about this change, और बहुत लोग दुखी होते हैं क्योंकि वो पुराने जो आपका ओल्ड प्लेस है उसको भूल नहीं पाते हैं। ओके, नेक्स्ट आते हैं, is there anyone in your class, क्या आपके कोई क्लास में या फिर स्कूल में कोई ऐसा पर्सन है who has come to your school from another place, वो आपके स्कूल में आया है किसी दूसरी जगह से। अगर ऐसा है टॉक टू हिम और हर, आप उससे बात करिए। अगर बॉयज़ है तो हम हिम यूज़ करेंगे, अगर गर्ल्स है तो हम हर यूज़ करते हैं। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि आप जब उसे बात करेंगे तो आप क्या पूछना उसे है कि वेयर सी और ही कम फ्रॉम, यानी कि वो कहाँ से आया है। सेकंड आपके पास है what was he sorry his और हर ओल्ड स्कूल ने लाइक, क्या वो अपने पुराने स्कूल को पसंद करता था। What does he और she find different here, उसको क्या यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिल रहा है। और डज ही और she like the changes, क्या उसको ये चेंजेस पसंद आ रहे हैं नहीं आ रहे। तो आप बात करो और अपनी बुक में उसको नोटबुक आपका जो है उसमें आप मेंशन करना। आपकी बुक में भी अगर स्पेस है तो वहाँ पे भी आप उसको लिख सकते हो। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि क्या कोई पर्सन ऐसा है, ठीक है, तो हाँ अगर है तो आप करना यस। एक गर्ल्स है, came to our school last month, last month या लास्ट ईयर कुछ भी आप लिख सकते हो, जैसा भी आप इन्फॉर्मेशन आपको मिली हो। यानी कि एक लड़की हमारे स्कूल में आई है पिछले महीने या पिछले साल। अब उसे क्वेश्चन हमने पूछा था कि वेयर सी और ही कम फ्रॉम, तो सी कम फ्रॉम लखनऊ, तो जहाँ से वो आई है उसका प्लेस आप यहाँ पे मेंशन करना। What was his her old school like, क्या अपने स्कूल को पसंद करती थी या करता था। बिल्कुल अगर ऐसा है तो आप पूछो। So her old school was good and he had lots of friend, तो वो उसका स्कूल कैसा था, तो उसका स्कूल जो था काफ़ी अच्छा भी, काफ़ी अच्छा स्कूल था उसका, और वहाँ पर उसके काफ़ी दोस्त भी थे। ओके, नेक्स्ट आते हैं कि what does he या she find different here, तो उसको क्या यहाँ पर डिफरेंट मिल रहा है देखने को। तो she find everything new here, यानी कि उसको सब कुछ यहाँ पे नया दिख रहा है। न्यू पीपल्स, नए लोग हैं, नए फ्रेंड्स हैं, बहुत कुछ नया है। मेक हर फील एक्साइटेड, वो काफ़ी एक्साइटेड फील कर रही है, काफ़ी उसको अच्छा लग रहा है यहाँ पे। मे भी हो सकता है यहाँ पे आपका जो थॉट है जो आपने पूछा किसी बच्चे से, हो सकता है यहाँ पे चेंज भी हो सकता है। उसको यहाँ पे काफ़ी उदास वो फील जो उसका है, यानी कि वो काफ़ी सैड फील कर रही होगी, आप उसको भी मेंशन कर सकती हो। ओके, नेक्स्ट आते हैं does he और she like the changes, अगर उसको चेंजेस पसंद है तो yes she like the changes, अगर नहीं है तो no she not like the changes. Okay, अब देखो हमारे पास कुछ अपोजिट वर्ड्स या एंटोनिम्स हम बोल सकते हो आप हमारे पास हैं। यहाँ पे वर्ड अपोजिट हम देखते हैं, जैसे एक वर्ड हमारे पास है फाइंड, अगर फाइंड का अपोजिट हमें देखना है तो क्या होगा वो आपका, वो होगा लॉस। अगर लाइक का अगर देखना है तो लाइक का क्या होगा आपका डिसलाइक। डिफरेंट देखोगे आपका, अगर डिफरेंसेस हैं तो वो उसका अपोजिट क्या होगा सिमिलर। promotion का क्या होता है डिमोशन होता है, अगर कोई प्रमोट होकर न्यू पोस्ट पर जाता है, अगर कोई हायर पोस्ट से लोअर पोस्ट पे आ जाता है उसको बोलते हैं डिमोशन। मूव करना यानी कि आप रेस्ट कर रहे हो, अगर मूव कर रहे हो, चल रहे हो, अगर रुकना है तो आप वहाँ पे क्या करोगे, रेस्ट आपका क्या होगा, उसका अपोजिट होगा। अगर कुछ दिखाना है, अगर कुछ हाइड करना है या कुछ छुपाना है तो हाइड होगा, दिखाना है तो शो होगा आपका। ट्रांसफ़र है या होल्ड है, अगर न्यू प्लेस पे आपका जाना है, वहाँ पर ट्रांसफ़र हो रहा है आपका, आपको जाना पड़ेगा, या फिर आपका ट्रांसफ़र होल्ड हो गया तो ट्रांसफ़र का अपोजिट क्या होगा आपका, होल्ड। कम का गो होता है। ओके, नेक्स्ट आते हैं एक्साइटमेंट। एक्साइटमेंट मतलब कि काफ़ी अच्छा महसूस कर रहे हैं आप, काफ़ी खुश हो आप हो, ठीक है। यहाँ पे काम, यहाँ पे आप शांत महसूस कर रहे हो। ओके, न्यू आपका अपोजिट ओल्ड होता है आपका। अराइवल, डिपार्चर, तो काफ़ी आप ट्रेन देखते होगे, ट्रेन में अनाउंसमेंट होगा कि ट्रेन आने वाली है, ट्रेन अराइवल है या ट्रेन जाती है तो डिपार्चर बोलते हैं उसको। Before, after, now, later. Okay, अगर हमें कुछ स्पेंड करना है तो क्या होगा, सेविंग, ठीक है। फील, अब फील है आपका, आप कैसा फील कर रहे हो, तो आपका हो सकता है डिसबिलीव, आप बिलीव नहीं करते किसी चीज़ में, या आपको अकेले रहना है, लीव अलोन, तो ये अपोजिट वर्ड अपोजिट वर्ड्स आपको यहाँ पे देखने मिलते हैं। तो बिल्कुल आप इसको याद रखना, आप कोशिश करना कि आपका जो नोटबुक है आप उसमें इन वर्ड्स को मेंशन करना, क्योंकि ये सारे वर्ड्स आपकी जो चैप्टर नाइन है उसी से रिलेट कर रहा है आपका। ओके, तो आई होप ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा आपको। हम जो चैप्टर नाइन है इसको कंटिन्यू रखेंगे इन नेक्स्ट वीडियो लेसन। तब तक के लिए थैंक यू क्लास। और हाँ, ध्यान रखना कि इससे रिलेट आपका जो वीडियो लेसन नंबर टू है उससे रिलेट आपका जो एमसीक्यू टेस्ट है वो आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में देखने को मिल जाएगा। आप जो चैनल है Education Connect इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि आपका जो कोई क्लास अगर मिस कर दिया है तो आप यूट्यूब जो चैनल है Education Connect का वहाँ पे जाओ, आप आप प्रीवियस जो वीडियोज़ हैं उनको आप देख सकते हो। ओके, और इसको शेयर कर देना और उन बच्चों तक तो पहुँच जाएगा जिनको अभी तक इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। Thank you.